Hi everyone, welcome to Go Classes. Imagine करो कि आप MTech IIT Delhi से कर रहे हो और MTech में आपको 22,000 पर मंथ ये आपका स्टाइपेंड है। I am talking about a new course launched by IIT Delhi, एक या दो साल पहले ही लॉन्च हुआ है, MTech HVA, High Value Assistantship. And to discuss about this course and how to get into this course, we have invited our Go Classes student Saharsh Laud, who is All India rank 820 in GATE Computer Science 2024. Welcome Saharsh, and thank you for joining us in this session.
Thank you, sir. It has been my privilege to join you in this session.
When you got All India rank at 820, and this is a rank which confuses many students because they, they might be thinking कि कोई कॉलेज मिलेगा नहीं मिलेगा, कौन सा कॉलेज मिलेगा, अ, कोई ओल्ड आईआईटी या टॉप आईआईटी के अंदर कौन सा कोर्स मिलेगा।
Hmm.
तो बेसिकली बहुत सारा कंफ्यूजन रहता है कि दोबारा GATE की तैयारी करूं या फिर कॉलेज ले लूं, ठीक है। तो ये जो कंफ्यूजन है, क्या वो आप, आपको, आपको किस तरह का कंफ्यूजन था?
सर, एक्चुअली मैं मुझे कंफ्यूजन नहीं था। आई वाज कंटेंट कि मुझे जो चाहिए था वो ही मिला है, क्योंकि this is my second attempt at GATE. Last year मेरी 1463 रैंक आई थी और स्कोर 585 था। तो उस स्कोर पे भी मैंने कॉलेजेस में अप्लाई किया था और मुझे IIT Delhi और आईआईटी हैदराबाद से इंटरव्यू के कॉल्स आए थे। मैंने IIT Delhi में यार्डी स्कूल ऑफ एआई में एमएसआर प्रोग्राम के लिए इंटरव्यू भी दिया था। तो उस टाइम मेरा नॉलेज बेस इतना स्ट्रांग नहीं था, तो इसलिए इंटरव्यू तो नहीं निकला। पर मुझे ये आइडिया लग गया था कि अगर आपके पास 600 टू 700 रेंज में स्कोर है, तो अगर आपका नॉलेज बेस बहुत स्ट्रांग है तो डेफिनेटली आपको ओल्ड आईआईटी मिल सकता है, इसमें कोई भी डाउट नहीं हो सकता है। तो जब मैंने ये स्कोर देखा तो रैंक तो मैंने बाद में देखी, पहले मैंने स्कोर देखा। तो क्योंकि इस बार कट ऑफ थोड़ा सा पिछले साल से कम गया था, तो मैं जो गो के प्रिडिक्टर के हिसाब से मेरा स्कोर, अ, 680 से 700 दिखा रहा था। तो उसमें भी मैं हैप्पी था कि इस स्कोर पे मुझे जो मेरा टारगेट है एमएसआर प्रोग्राम से, रिसर्च रोल से, उसके लिए मैं क्वालिफाई कर जाऊंगा और फिर आगे का जो प्रोसेस है वो मेरे नॉलेज बेसिस पे डिपेंड रहेगा। तो इसलिए जब मैंने रिजल्ट देखा तो 712 देख के मैं बहुत खुश था कि जो मेरा टारगेट था उससे ज्यादा ही स्कोर आया, क्योंकि कट ऑफ कम था इसलिए। और फिर उसके बाद, अ, पिछली बार मुझसे ये एक, अ, कह सकते हैं मिस्टेक हो गई थी कि जब GATE का रिजल्ट आ गया था उसके बाद मैंने इतना ज्यादा इंटरव्यू पे फोकस नहीं किया था, क्योंकि मैं कंफ्यूज था, पिछले साल कंफ्यूज था कि क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा। बट इस साल क्योंकि सेकंड अटेम्प्ट था और, अ, go classes का सपोर्ट भी था, काफी इन्फॉर्मेशन भी फ्लोट थी पहले से, तो मैं कॉन्फिडेंट था कि नहीं, इस बार प्रॉपर प्लानिंग से, अ, मुझे आगे बढ़ना है। और जैसे ये रिजल्ट आया, मेरे को स्कोर पता चला, तो मेरे मन में क्लियर था कि अब मुझे रिसर्च रोल्स के लिए इंटरव्यू preparation शुरू कर देना चाहिए।
ओके, सो Saharsh, आपकी रैंक और स्कोर क्या है
सर मेरी रैंक 820 है, 820, और स्कोर है 712।
gate CS के अंदर, gate CS 2024 में?
Gate CS 2024।
तो जैसा आपने बताया कि इस बार जो स्कोर था वो बेसिकली ज़्यादा था, अच्छा स्कोर था। अगर लास्ट ईयर 2023 के अंदर इसी रैंक के ऊपर आपका स्कोर बहुत कम होता, लेकिन इस बार 2024 के अंदर 820 रैंक के ऊपर भी आपका स्कोर काफ़ी अच्छा है।
हम्म। हाँ।
मतलब अगर हम प्रीवियस 2-3 साल से अगर कंपैरिजन करें तो इस बार का स्कोर काफ़ी अच्छा है स्टूडेंट्स का। और उसका रीज़न, उसका रीज़न, अ, आपको भी पता होगा, उसका रीज़न एक ये भी है कि इस बार gate computer science के अंदर 2024 के gate computer science में I think one point five, I think one almost 1.25 lakhs students जो हैं वो अपीयर हुए हैं।
Yes sir.
1.5 लैक्स स्टूडेंट्स ने तो, अ, शायद मेरे ख्याल से एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया था और मोर देन 1.25 लैक्स अपीयर हुए हैं।
हम्म।
So, uh, basically a huge amount of students they attempted GATE 2024, and that is the reason this score, uh, at All India rank 820, that score is also very good. Score is 712, right?
Yes sir. Sir यहाँ पे थोड़ी सी चीज ऐड करना चाहूँगा।
Okay,
जब मैंने कंपेयर किया था 23 का स्कोर और 24 का स्कोर, तो जैसे मेरी 712 पे रैंक 820 है, तो सेम 712 स्कोर पे लास्ट ईयर रैंक 409 थी। उदय ब्राह्मी जो एक और एक्स go class स्टूडेंट है, उसका सेम स्कोर था और सेम रैंक थी। तो वहाँ से भी मुझे थोड़ा बूस्ट मिला था कि हाँ, अगर उदय ब्राह्मी को इस स्कोर पे आईआईटी बॉम्बे मिल सकता है तो मैं भी अगर ट्राई करूँगा तो मुझे भी कोई ना कोई ओल्ड आईआईटी मिल ही सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो, अ, तो उदय का लास्ट ईयर 2023 के अंदर उदय का स्कोर सेम स्कोर 712 स्कोर के ऊपर उनकी रैंक 400 के अराउंड थी, और इस बार 820 रैंक के ऊपर भी आपको वो स्कोर मिल रहा है, तो वो एक अच्छी बात है।
Yes sir.
इस बार, अ, इस बार का स्कोर जो है, मैंने बताया कि स्टूडेंट्स का स्कोर काफ़ी अच्छा रहा इस बार।
Yes sir.
ओके, ये जो IIT Delhi के MTech HVA कोर्स है, आपको उसका कब पता चला? आपने बेसिकली रिजल्ट आने के बाद में या फिर, अ, कब से आपने अपने दिमाग में बना लिया था कि मुझे इंटरव्यू की preparation करनी है, तो मुझे अच्छे से preparation करनी है, मुझे ये, ये चीज़ें ऐसे ऐसे पढ़नी है और मुझे इन इंटरव्यूज के लिए जाना है? मतलब ये जो पूरी जो प्लानिंग है वो आपने कब से स्टार्ट कर दी थी? आपने रिजल्ट के बाद थोड़ा टाइम वेस्ट किया था, जब आपने gate exam हो गई थी उसके बाद रिजल्ट आने तक तो एक महीने का जो टाइम है, क्या आपने वो वेस्ट कर दिया था या फिर आपने उसको भी यूज किया था? तो ओवरऑल आपकी, अ, रैंक आने के बाद से लेके अब तक की जो जर्नी है उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
Yes sir. Sir तो ये जो रैंक आने के बाद का टाइम है बहुत क्रूशियल रहता है। ये मुझे 2023 अटेम्प्ट में बहुत अच्छे से रियलाइज हो गया था, क्योंकि जब मैं इंटरव्यू दिया उसके बाद जब मैं मतलब इंटरव्यू खत्म हुआ था तो मुझे क्लियरली समझ आ गया था कि मेरे बेसिक स्ट्रांग नहीं थे। मतलब IIT Delhi का 2023 का जो इंटरव्यू था उसमें प्रोफेसर ने मुझसे पूछा था कि जो वेरिएंस का फॉर्मूला होता है, expectation of X square minus expectation of X का होल स्क्वायर होता है। तो उसमें उन्होंने पहली टर्म ये पूछी थी कि इसमें स्क्वायर क्यों लेते हैं, और दूसरी चीज ये पूछी थी कि ये फॉर्मूला ऐसे ही क्यों डिराइव हुआ है, इसका प्रूफ बताओ, बेसिकली प्रूफ मांग रहे थे उस फॉर्मूला का। तो उस टाइम तक तो goclasses का कोई सपोर्ट नहीं था, तो मुझे प्रूफ बेस्ड लर्निंग की आदत ही नहीं थी। तो मुझे ये समझ में आ गया था कि इसके बाद भी काफी आपको एफर्ट्स देने पड़ेंगे, सिर्फ ऐसा नहीं है कि आपकी एक अंडर थाउजेंड रैंक आ गई या अच्छा स्कोर आ गया तो आपका आईआईटी कंफर्म है। Until and unless you prepare very well for the interviews and test, आपको अच्छे स्कोर आने के बाद भी ओल्ड आईआईटीज कंफर्म नहीं है, क्योंकि ओल्ड आईआईटी में जो MTech टू ईयर की सीट है वो ऑलमोस्ट रैंक जनरल की अगर मैं बात करूँ तो वन से लेके 200 250 रैंक वालों को ही टॉप थ्री टॉप फाइव old IITs मिलते हैं। उसके बाद जो रहता है वो आपको इंटरव्यू बेसिस पे ही क्लियर करना है। तो लास्ट ईयर से मुझे क्लियर था कि अगर इस साल मेरी अच्छी रैंक आएगी तो मेरे को एग्जाम के थोड़े दिन बाद से ही preparation शुरू कर देनी है इंटरव्यूज की। बट वो uh, मतलब कैसे हुआ मुझे भी समझ नहीं आया। फरवरी से लेके मार्च फिफ्टीन तक का जो टाइम था वो एक तरीके से वेस्ट सा हो गया, मैं इतना ज्यादा यूटिलाइज नहीं कर पाया, पढ़ाई नहीं हुई थी एक तरीके से, क्योंकि सिक्स महीने जो था वो मैंने इतना ज्यादा ग्राइंड किया था कि मुझे खुद से लग रहा था कि यार थोड़ा सा अब रेस्ट लेना चाहिए, अभी बहुत ज्यादा हो गया, फिर से अगर पढ़ाई करने बैठूँगा तो मन नहीं लगेगा। और जब तक gate थी तब तक एक गोल था मेरे सामने कि हाँ gate क्रैक करनी है। जैसे वो गोल खत्म हुआ तो फिर मुझे लगा कि नहीं यार थोड़ी मूवीज देख लेते हैं, कुछ गेम खेल लेते हैं। पर फिर बाद में पंद्रह मार्च से जब से फॉर्म फिलिंग शुरू हुई थी तब मुझे वापस लगा कि नहीं यार पिछली बार मैं इसी पॉइंट पे रह गया था क्योंकि मैंने इंटरव्यूज के लिए preparation नहीं करी थी। तो पंद्रह मार्च से मैंने पूरा प्लान ऑफ एक्शन बनाया था। आ, आ, सर मैं एक शीट भी बनाई थी, आप चाहे तो मैं शो कर सकता हूँ पूरा।
बिल्कुल, आप आपने अपने सारी चीज़ों के ट्रैक रखने के लिए एक शीट बनाई थी, राइट?
यस यस सर, वो मैं share.
ओके, तो आप एक बार शेयर करके दिखाइए वो।
Yes sir, is it visible?
Yes yes.
Yes sir, so ये सारे ट्वेंटी फाइव जो है आईआईटीज हैं, ओल्ड आईआईटीज, न्यू आईआईटीज और बिट्स पिलानी भी मैंने ऐड कर दिया था क्योंकि बहुत से बच्चे यहाँ भी अच्छा प्रेफरेंस मांगते हैं। तो मैंने सिर्फ टॉप टेन आईआईटीज में अप्लाई किया था और अभी आईआईटी जोधपुर में एकदम लास्ट में अप्लाई किया था जस्ट एज अ बैकअप कि कुछ भी नहीं मिला तो IIT Jodhpur is also good option. तो ये सारा मैंने ट्रैक रखा था क्योंकि जब एडमिशन और जो प्रोसेस शुरू होती है फॉर्म फिलिंग की वो इतनी हेक्टिक होती है, इतनी जल्दी निकल जाती है कि आपको पता ही नहीं चलता कि कौन से फॉर्म की लिंक कब निकल गई और उसमें मेरा कितना अमाउंट चला गया है। तो मनी के भी ट्रैकिंग के लिए भी एक ऑप्शन यहाँ पे पूरा मैंने बना के रखा है। और इसके अलावा कौन से उसमें मैं एलिजिबल हूँ और किसके लिए नहीं हूँ। जैसे आईआईटी मद्रास में जो MTech टू ईयर है उसका कट ऑफ एट हंड्रेड के आसपास जाता है, तो मेरा सेवन हंड्रेड ट्वेल्व पे फिजिबल नहीं था। तो इसमें मेरा पे करने का मनी कोई सेंस नहीं बनता है। तो इसलिए मैंने सारे एक कंसोलिडेटेड प्लेस पे रख रखी थी ताकि मुझे भी आइडिया रहे कि किस जगह कहाँ पे कौन सी डेट को फिल करना और उसकी लिंक्स क्या है। इसके अलावा जब जैसे जैसे मेल्स आते हैं तो वो मेल्स भी इतने सारे आ जाते हैं कि बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे मेरे साथ हुआ था, मेरे पाँच इंटरव्यूज क्लैश हुए हैं। जिस दिन मैं आईआईटी बॉम्बे में इंटरव्यू देने गया था उसी दिन मेरा आईएससी बैंगलोर का भी इंटरव्यू था, बट वो सेम टाइम पे था, तो या तो मैं बॉम्बे प्रेफर करता या बैंगलोर प्रेफर करता। तो फिर मैंने बॉम्बे प्रेफर करा क्योंकि वहाँ पे दो कोर्सेज थे मेरे, मतलब ऑप्शंस ज़्यादा थे, प्रोबेबिलिटी ज़्यादा थी सिलेक्ट होने की। तो इसलिए मैंने यहाँ पे भी, अब जैसे एक बार मुझे मेल आ गया है कि you have been selected for first round, तो हर कॉलेज में ऑलमोस्ट दो या तीन राउंड होते हैं। पहले वो रिटन टेस्ट लेंगे, programming का ले सकते हैं या जो gate के सब्जेक्ट्स है उनका ले सकते हैं या दोनों मिक्स ले सकते हैं। उसके बाद एक राउंड ऑफ interview होता है। उसके बाद बहुत सारे कॉलेजेस में थर्ड राउंड ऑफ interview भी होता है। तो वो सारा भी ट्रैक करना पड़ता है और उसकी टाइमिंग भी जैसे इस साल काफी ज्यादा हेक्टिक था क्योंकि आधे कॉलेजेस ने ऑफलाइन बुलाया था, आधे कॉलेजेस ने ऑनलाइन बुलाया था। और बहुत सी बार ऐसा भी हो रहा था कि सेम कॉलेज का सेम डे पे एक ऑफलाइन interview है, एक ऑनलाइन interview है। तो वो सारा हेक्टिकनेस बचाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कंसोलिडेटेड बना लिया था ये शीट कि मुझे क्लियर रहे कि मुझे इस इस जगह जाना है और ये ये जगह जाना है, क्योंकि सिर्फ ये ही नहीं था, बुकिंग भी करनी रहती है, ट्रैवल का भी देखना रहता है, बहुत सारी चीजें रहती है। तो अनटिल अनलेस आपके पास प्रॉपर फॉर्मेट में हो वो पूरा भूलने के चांसेस ज्यादा रहते हैं, और इस पॉइंट पे आके आपने अगर भूला है तो वो फिर सीट वेस्ट करना ही होता है। तो वो मैं नहीं चाहता था, इसलिए मैंने ये पूरा बना के रखा है। इसके अलावा मैंने कट ऑफ वगैरह का भी बनाया था, पर फिर थोड़े अ, सिर्फ आईएससी का ही निकाला था। फिर जब बाद में मेल आया कि आईएससी का क्लैश हो रहा है तो फिर मैंने आगे किसी का भी निकाला नहीं ज्यादा, क्योंकि आईएससी का सबसे इजीली एक्सेसिबल था कट ऑफ वगैरह।
आपने ये लिंक्स वाला जो एक है वो उसमें क्या, उसमें क्या है?
सर इसमें एक तो ओपन डेट और क्लोजिंग डेट है कि कब से कब तक ये फॉर्म्स फिल हो रहे हैं। उसके अलावा उस फॉर्म को फिल करने की लिंक है, उसके इंटरव्यूज के अगर उस वेबसाइट पे शेयर्ड है लिंक्स की हमारे इंटरव्यूज इससे इस डेट में होंगे, तो वो interview डेट्स भी हैं। और बहुत सारे जैसे आईआईटी बॉम्बे या IIT Delhi है, बहुत सारे दूसरे भी आईआईटीज है, उन्होंने अपना जो टेस्ट होगा या जो interview होगा उसका सिलेबस भी शेयर करा था। तो मैंने वो सिलेबस के लिंक भी यहाँ पे पेस्ट करके रख दी थी, ताकि क्योंकि इन जनरल हर आईआईटी का सिलेबस और कंटेंट जो वो टेस्ट लेते हैं वो सिमिलर ही होता है, बट इन केस कोई आईआईटी एडिशनल चीजें भी पूछना चाहता है अपने स्टूडेंट से, या कोई आईआईटी ने कोई अच्छा रिसोर्स दिया हुआ है, जैसे आईआईटी बॉम्बे ने एक डीप लर्निंग की बुक प्रोवाइड करी थी रिसोर्स में कि आप इससे पढ़ सकते हैं या इससे क्वेश्चंस आने के चांसेस है। तो वो जब मैंने पढ़ी थी तो मुझे काफ़ी अच्छी बुक लगी थी, तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि रिसोर्सेज का भी एक कॉलम होना चाहिए जहाँ पे सारे आईआईटीज के जो रिसोर्सेज प्रोवाइड करें वो पे मेंशन रहे।
और आपने, क्योंकि बहुत सारे आपको एप्लीकेशन फॉर्म आपने फिल किए हैं, सारी ओल्ड आईआईटी के ऑलमोस्ट दस कॉलेजेस के आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए हैं, तो आपने अपना डेटा भी आपने शायद र- रखा हुआ है ताकि तुरंत आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सको, ये आपने अपना डेटा भी यहाँ लिखा हुआ है।
हाँ, ये अच्छा ये तो सर बेसिकली ये रहता है कि हर फॉर्म में सेम इंफॉर्मेशन कम से कम पच्चीस तीस बार भरनी पड़ती है, तो वही वही इंफॉर्मेशन आप टाइप करोगे तो आपके पास इतना टाइम भी नहीं, क्योंकि सिर्फ फॉर्म फिलिंग में टाइम वेस्ट करने से कोई सेंस नहीं है। आपको फॉर्म फिल जल्दी करके और फिर पढ़ाई में बैठना है। तो इसलिए मैंने एक जगह सारा डेटा रख लिया था, बस यहाँ से कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट करते जाता था। और IIT Delhi, since I am joining IIT Delhi, तो मुझे उसकी बात ये अच्छी लगी थी कि उन्होंने सिर्फ एक बार डेटा लिया था और फिर वही डेटा अपने आप ऑटो फिल हो जाता था जब भी आप कोई नया फॉर्म फिल कर रहे थे, तो वहाँ पे आपको बार बार फिल करने का ये ऑप्शन नहीं था।
और आपने काफ़ी चीज़ों का ट्रैक रखा, आपने जैसे एप्लीकेशन फॉर्म की फीस जो है उसका भी आपने ऊपर जैसे ट्रैक रखा हुआ है, तो वो अपने अ, वो अपने लिए बत, खुद के लिए रखा था कि कितना खर्चा हो रहा है।
Yes sir. हाँ सर, एक्चुअली वो पेरेंट्स के लिए था, क्योंकि घर पे भी एक हिसाब देना पड़ता है कि इतने पैसे सिर्फ फॉर्म फिलिंग में गए हैं, क्योंकि अ, हम लोग सब मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं तो हिसाब मांगते हैं घर वाले। तो इसलिए फॉर्म फिलिंग में ही अगर सारे पैसे चले जाएँगे तो फिर ट्रैवलिंग के लिए भी लगेंगे, ऑफलाइन इंटरव्यूज हैं और फिर एडमिशन के टाइम भी लगेंगे, तो थोड़ा सा मनी माइंडेडनेस पे भी अ, इसमें ध्यान रखा है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे रोल्स भी थे या ऐसे कोर्सेज भी थे जिनमें मेरा चांस ही नहीं था सिलेक्ट होने का, क्योंकि या तो उनका कट ऑफ बहुत ज्यादा था या फिर इस साल जैसे आपने बताया बच्चे बहुत ज्यादा अपीयर हुए हैं, तो सेम रैंक पे बहुत सारे बच्चे क्लस्टर में आए हैं। जैसे मेरे जो 820 रैंक है उस पर अराउंड 15 से 16 बच्चे हैं, तो ऐसी जो मेरे से अच्छी रैंक है उन पर भी ज्यादा बच्चे हैं, तो मेरा चांस ऑटोमेटिकली कम हो गया। तो इसलिए मैंने ये ट्रैक रखा था कि जहाँ पे मेरा चांस कम है वहाँ पे फीस पे करके सिर्फ डोनेशन देना हुआ एक तरीके से, तो वो डोनेशन अपने पास ही रख लेते हैं, उसको आगे यूज करेंगे, इसलिए मैंने मनी का भी ट्रैक किया था पूरा।
बिल्कुल, आपका ये जो पूरा आपने इतनी डिटेल डिटेल में आपने इन चीज़ों का ट्रैक रखा है, मतलब बहुत इम्प्रेसिव है ये। Can we share this sheet with the future aspirants?
Yes yes sure sir. And इसमें सिर्फ ट्वेंटी फोर का ही नहीं है, ये मैं पिछले साल से करते आ रहा हूँ, अ, पिछले साल का भी पूरा रिकॉर्ड है और उसको मैंने इस साल कंटिन्यू किया था।
Okay.
बस the only thing that change is इसमें बहुत सारे जगह नॉट एलिजिबल है और ट्वेंटी फोर में सब जगह एलिजिबल हो गया था मैं, तो इसमें सब यस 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 है।
So, uh, so all the students who are watching this video, we will share this sheet link. The link will be available in the description in the pinned comment, so you can check it out. Okay, and in uh, for uh, for the next year, you can use uh, you can use you can uh, make a copy of it and you can edit it. So uh, you can see how uh, how to keep track of all these things.
Yes.
So thank you Saharsh, thank you for sharing, uh, all this information. Now let's come back to IIT Delhi HVA course.
Yes sir.
Okay, this seems like a very interesting course.
Yes sir.
तो मैंने भी थोड़ा सा इसके बारे में आपसे पता, आपसे पता चलने के बाद में मैंने इसके बारे में सर्च किया है।
Yes sir.
उससे पहले मुझे नहीं पता था कि ये IIT Delhi के अंदर MTech HVA ऐसा भी कोई कोर्स होता है। तो ये कोर्स के बारे में जितना मुझे पता है थोड़ा सा मैं स्टूडेंट्स को बता देता हूँ, फिर आप भी थोड़ा सा और कोई डिटेल अगर, अ, आप शेयर करना चाहो तो करना। तो IIT Delhi एक नया कोर्स लॉन्च किया है IIT Delhi ने, जो कि शायद मेरे ख्याल से पिछले एक दो साल के अंदर ही लॉन्च हुआ है, MTech HVA high value assistantship. Okay, और इस कोर्स की खूबसूरत चीज ये है कि ये सिमिलर है बिल्कुल जो आपका जो MTech या जो एमएस का जो या MTech RA का जो कोर्स होता है उसके जैसा ही कोर्स है। बस इसके अंदर एक अच्छी चीज ये है कि इसमें 22,000 पर मंथ Stipend मिलता है और ये 3 साल का कोर्स है और इसमें आपको 20 घंटे की आपको हर वीक पर वीक आपको 20 आवर्स की आपको एक, अ, अ, टीचिंग असिस्टेंट टाइप मतलब कुछ रोल आपको, अ, करना पड़ता है, राइट। तो ये थोड़ी सी इंफॉर्मेशन जो मुझे इंटरनेट से मिली, तो आप थोड़ा सा बताइए MTech HVA course के बारे में, IIT Delhi का जो कोर्स है, क्योंकि 22,000 Stipend है तो बहुत सारे स्टूडेंट्स तो क्या है कि ये सुन के ही, अ, इसके बारे में जानना चाहेंगे, लेकिन फिर भी इसकी अवेयरनेस बहुत कम है, क्योंकि मुझे भी नहीं पता था।
हाँ। Yes sir.
आपने मुझे मैसेज किया कि सर मेरा इस कोर्स के अंदर हो गया, तब मैंने आपसे पूछा था कि ये कौन सा कोर्स है, थोड़ा सा मुझे भी, अ, पता चले। तो इसकी अवेयरनेस बहुत कम है, तो, अ, आपको कैसे पता चला, कब पता चला, और, अ, और थोड़ा सा इस कोर्स के बारे में बताइए।
Yes sir. Sir so MTech HVA जो कोर्स है वो सिमिलर है, अ, जैसे IIT Bombay में एक MTech RA course provide होता है और IIT Hyderabad में भी होता है। तो ये जो कोर्स है थ्री इयर्स का कोर्स है, बट द डिफरेंस इज जैसा आपने बताया Stipend बाईस हजार मिलता है instead of twelve thousand four hundred जो कि नॉर्मल MTech स्टूडेंट्स को मिलता है। इसके अलावा कोई भी डिफरेंस नहीं है। MTech जो टू ईयर होता है वही MTech HVA होता है। अगर उनको पंद्रह क्रेडिट्स कंप्लीट करने हैं, हमको भी पंद्रह क्रेडिट्स कंप्लीट करने हैं। हमको बस डिफरेंस ये है कि तीन साल में स्प्रेड आउट है। अब क्योंकि तीन साल में स्प्रेड आउट है तो हमारा कोर्स का जो लोड है, जो प्रेशर है, वो कम हो गया है। तो वो प्रेशर कम हो गया, इसका मतलब हमको टाइम ज्यादा मिलेगा। तो वो टाइम को यूटिलाइज करने के लिए ट्वेंटी आवर्स अ वीक हमको लैब वर्क करना है। तो टीएशिप से ये मतलब है कि जैसे IIT Delhi में पूरा सिस्टम है, एक नेटवर्क बना हुआ है, तो सिस्टम एडमिन का काम आपको दे सकते हैं, या फिर IIT Delhi की जो वेबसाइट्स है वो वेबसाइट हैंडलिंग का आपको काम मिल सकता है, या जो भी सिस्टम से रिलेटेड या, या एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क जो होता है वो MTech HVA स्टूडेंट्स के हैंडल में आता है और उसी पे आप काम करते हैं।
इस कोर्स की ये ब्यूटी है क्योंकि MTech जैसा ही है पूरा course, placements are same, course work is same. जैसे MTech टू ईयर वालों को थीसिस करना रहता है, उनको रिसर्च पेपर पब्लिश का ऑप्शन रहता है, वैसे ही सब है हमको भी। बट क्योंकि तीन साल का टाइम मिल रहा है तो you can have better research than MTech two year programs, क्योंकि उन लोगों का ऐसा रहता है कि हमारे पास दो साल है, फर्स्ट ईयर में हमको सारा कोर्स वर्क का जितना कंपल्शन है वो खत्म करना है, सेकेंड ईयर में हम चॉइस है कि या तो रिसर्च के लिए ट्राई कर सकते हैं या फिर प्लेसमेंट कर सकते हैं। And I think ninety percent of the students go for placement. तो हमको इसमें ये एडेड एडवांटेज है कि अगर हमने एक साल या 1.5 इयर्स में कोर्स का खत्म कर दिया जो भी कंपल्जन है, तो हम उसके बाद का टाइम रिसर्च वर्क को डेडिकेट कर सकते हैं और उसके बाद भी इतना टाइम बचता है कि आप आराम से प्लेसमेंट्स के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। इसके अलावा जो MTech टू ईयर वाले रहते हैं वो टीए शिप करते हैं, तो उसमें जो काम आता है वो प्रोफेसर का जनरल वर्क रहता है, जैसे कि पेपर चेक करना, मार्क्स अपग्रेड करना या फिर लैब में जाके स्टूडेंट्स की हेल्प करना। तो वो मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं इतना फ्रूटफुल वर्क नहीं है जो MTech HVA करता है उसके अकॉर्डिंग में। MTech HVA जैसे सिस्टम एडमिन का वर्क है, तो कोई भी बड़ी कंपनी में अगर मैं जाऊंगा और मैं ये शो करूंगा कि मैं I was an system admin at IIT Delhi, तो I will have more chances of getting selected than two year program student who shows that मैंने पेपर चेक किया है। तो इसलिए भी ये वर्क आप शो कर सकते हो एक्चुअल एक्सपीरियंस के रूप में और ये आपको काम भी आएगा। जैसे कि लिनक्स बेस्ड अभी सारे जो मेजर कंपनीज है उनमें लिनक्स बेस्ड काम तो होता ही होता है, तो इसमें आप सिस्टम एडमिन रहोगे तो आपको लिनक्स के ऊपर भी कमांड बनेगी, वेबसाइट हैंडलिंग का भी आपको वर्क एक्सपीरियंस मिलेगा। तो इसीलिए I think that HVA is a more balanced program compared to MTech two year, but uh, at the same time you have to give one extra year. तो अगर आपको ये डिसाइडेड है कि हाँ वन एक्स्ट्रा ईयर से मुझे कोई इतना फर्क नहीं पड़ता है और साथ में ये एडेड बेनिफिट है कि आपको ऑलमोस्ट डबल Stipend मिल रहा है, तो फिर I think that MTech HVA is the best program. और uh, जैसा कि आपने बताया इसके बारे में बहुत कम अभी अवेयरनेस है क्योंकि ये रिसेंटली शुरू हुआ है। I think I am from the second batch that will go for this program. और अभी I think that IIT Delhi has started offering this program for more branches as well, क्योंकि पिछले साल जब मैंने अप्लाई किया था तो सिर्फ सीएसई में ऑप्शन था HVA का, इस बार सीएसई में भी है, MTech HVA in AI is also there and other branches are also there, applied mechanics, electronics, they are also having HVA courses.
बिल्कुल इंटरेस्टिंग लग रहा है, सुनने में इंटरेस्टिंग लग रहा है। तो बेसिकली इस कोर्स के अंदर ओवरऑल जो कंक्लूजन है वो ये है कि अच्छा Stipend मिल रहा है, ठीक है, ट्वेंटी टू थाउजेंड का Stipend मिल रहा है, साथ में आपको एक अच्छा वर्क एक्सपीरियंस मिल रहा है। तीन साल तक आपको सिस्टम एडमिन या इस तरह के जो एक्टिविटीज़ हैं उनका वर्क एक्सपीरियंस आपको मिल रहा है। और IIT Delhi से MTech हो ही रही है, वो और ही अच्छी चीज़ है, ठीक है।
Yes.
तो बेसिकली काफ़ी, और साथ में जैसे आपने बोला कि आप आराम से एक साल कोर्स वर्क करो, एक साल रिसर्च करो, एक साल प्लेसमेंट करो, तो आप मतलब तीनों चीजें आप अच्छे से कर सकते हो। आपको ऐसे चूज करने की जरूरत नहीं है कि यार प्लेसमेंट के लिए जाऊं या रिसर्च करूं थोड़ी बहुत, ठीक है, तो ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है। आप तीनों चीजें कर सकते हो अच्छे से, तीनों चीजों को टाइम दे सकते हो। So overall it is looking like very good course and I hope कि बाकी जो आई आई टीज हैं, ओल्ड आई आई टीज हैं, आई आई एस सी बेंगलोर या जितने भी अच्छे जो कॉलेजेस हैं वो भी ऐसा कोई कोर्स लेके आए, नंबर ऑफ सीट भी बढ़े और ऐसा कोर्स आए ताकि अ, क्योंकि अच्छा स्टाइपेंड भी अच्छा है, तो basically it it looks like amazing course to me honestly. So Saharsh, आपको पता कब चला इस कोर्स के बारे में, कहाँ से अवेयरनेस आई आपके अंदर कि ये, ये ऐसा भी कोई कोर्स है?
Yes. Sir, actually, uh, when I was applying to the programs at uh, IIT Delhi, so last year also I had applied to IIT Delhi in all the programs for uh, MS Research and MTech HVA, जहाँ पे भी मैं एलिजिबल था मैंने अप्लाई कर दिया था। तो लास्ट ईयर MTech HVA का सिर्फ एक ऑप्शन आ रहा था मेरे एप्लीकेशन uh, विंडो में, तो इतना अवेयरनेस नहीं था तब क्योंकि वो फर्स्ट ही बैच था 2023 में, तो मुझे भी आइडिया नहीं था कि ये कौन सा प्रोग्राम है। मुझे ऐसा लग रहा था कि तीन साल का कोर्स है, पता नहीं हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, प्लेसमेंट तो नहीं अलग होते हैं। I was having all these doubts. तो luckily since I didn't get any course offered in 23, I had time to research about this course in 24. तो मैंने फिर प्रॉपरली रिसर्च करा, सीनियर से बात करी और जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल थी सारी पता करी, जो IIT Delhi में इस कोर्स में है पढ़ रहे हैं उन सीनियर से बात करी, तो फिर जाके मुझे इस कोर्स के बारे में प्रॉपर पता चला। और फिर जब ये कोर्स मुझे ऑफर हुआ तो मुझे लगा कि हाँ यार ये वही है जो मैं चाह रहा था, क्योंकि बाईस हजार स्टाइपेंड भी मिल जाए और आप रिसर्च के साथ साथ प्लेसमेंट भी कर सके, ये I think it is a dream course for every student. क्योंकि टू ईयर वाले कोर्स स्टूडेंट्स कहीं ना कहीं रिसर्च के साथ कॉम्प्रोमाइज करते हैं, उनको प्लेसमेंट ज्यादा प्रेफर्ड रहता है। और हर आईआईटी में मैं जहाँ भी गया या जहाँ भी interview दिए थे, मुझे ये देखने को मिला था कि जो रिसर्च बेस्ड कोर्सेज रहते हैं वो ज़्यादा रिस्पेक्टेड है फैकल्टीज के अमाउंट में। जैसे एमएसआर प्रोग्राम हुआ या, या MTech आर ए प्रोग्राम हुआ, फैकल्टीज उनको ज़्यादा पसंद करते हैं क्योंकि उनको पता है कि दो साल वाला अगर MTech है तो वो प्लेसमेंट के मोटिव से आया है, वो दो साल में प्लेसमेंट लेगा और चले जाएगा। पर तीन साल वाले के साथ फैकल्टी डेडिकेटेड भी रहेगा और उसको भी पता है कि अगर मैं चाहूँ तो इसका प्रॉपरली रिसर्च वर्क पब्लिश भी हो सकता है और उससे अल्टीमेटली फैकल्टी का ही नाम होता है अगर कोई अच्छी रिसर्च पब्लिश होती है। तो फिर जाके मुझे ये कोर्स काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा और मैंने अप्लाई कर दिया था। फिर interview प्रोसेस हुआ, तो coming to the interview process, it was a three stage interview process. Firstly hundred students were selected for written test. तो जो कट ऑफ था वो भी मेंशन था, जनरल के लिए 700 स्कोर का कट ऑफ था फॉर दिस पर्टिकुलर प्रोग्राम। तो 100 बच्चों ने टेस्ट दिया था। टेस्ट I would say moderate to difficult level का था। तो उसमें तीन programming क्वेश्चन थे और उसके अलावा I think 15 to 20 MCQ question थे based on GATE CSE and somewhat some questions were from machine learning if I can remember. तो मिक्स क्वेश्चन थे, एमसीक्यू बेस्ड थे। फिर once the test was completed, interview started. तो 100 में से 27 students were selected for first round of interview. तो first round of interview was again based on GATE CSE subjects. तो मुझसे दो क्वेश्चन पूछे गए थे। एक क्वेश्चन ये पूछा था कि if you have a number represented as a binary, तो आप कैसे पता कर सकते हो कि that number is divisible by four और नॉट। तो इसमें मैं थोड़ा सा uh, दूसरे अप्रोच से जा रहा था। मैं सोचा था कि जॉर लेके सारे डिजिट्स का कुछ हो सकता है, वंस और जीरोस का, बट फिर प्रोफेसर ने ही मुझे हिंट दे दिया कि लास्ट दो डिजिट्स को देखो। तो फिर लास्ट दो डिजिट्स का जैसे ही उन्होंने बोला तो मैं समझ गया था कि ये टू के प्रोडक्ट्स में बताना चाह रहे हैं। तो थोड़ा सा मैंने टाइम लिया, उन्होंने खुद ने बोला कि you take your time, you don't give up on this, you you can solve it, you are going on the right track. तो फिर मैंने थोड़ा सा टाइम लेके उसको जैसे ही सॉल्व कर दिया था, then he appreciated मी कि you were thinking that it is hard but you solve it at the end. तो I said yeah sir, with your help I could solve it. फिर सेकंड क्वेश्चन uh, जो पूछा था दूसरे interview पैनल में मेंबर ने, उन्होंने ये पूछा था कि अगर आपको एक सॉर्टेड एरे दिया हुआ जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों नंबर्स हैं, तो आप कैसे डिसाइड कर सकते हो कि ये कोई भी दो नंबर का सम या उनमें से कोई भी दो पिक करेंगे तो सम जीरो है कि नहीं है, ये प्रूव करना था। तो I went in the direction of binary search कि अगर जीरो सम करना है तो जैसे प्लस फाइव है तो माइनस फाइव भी होना चाहिए। तो अगर आपने माइनस फाइव सर्च कर लिया तो फिर सिर्फ पॉजिटिव हाफ में प्लस फाइव सर्च कर लेंगे, और अगर मिल गया वो नंबर तो you can say that zero sum is possible. फिर उन्होंने इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी पूछा था, तो पूरे एरे को एक बार एन एन टाइम में आप स्कैन uh, कर लेंगे और फिर binary search log n time लेगी, तो एन लॉग एन ऐसे टाइम जा रहा था। तो then he was convince that या algorithms भी इसका स्ट्रॉन्ग है। फिर उसके बाद यहाँ फर्स्ट राउंड ऑफ interview खत्म हो गया था। फिर same day second round of interview हुआ था, उसमें सत्ताईस से दस बच्चे और कम हो गए थे, मतलब टोटल आखिरी राउंड में दस बच्चे सिलेक्ट हुए थे। फिर ये राउंड थोड़ा टेक्निकल है, जो एक्चुअली मैं HVA वाले लैब में जो काम करेंगे उससे रिलेटेड था। तो उन्होंने मुझसे लिनक्स के कमांड्स के बारे में पूछा था कि आपको लिनक्स आता है कि नहीं आता है। तो क्योंकि मैंने रिसर्च कर लिया था कि कैसा क्या आता है, तो मैं मुझे एक्चुअली लिनक्स पे कभी काम नहीं किया, बट मैंने लिनक्स के बेसिक्स सीख लिए थे कि कैसे क्या वर्किंग होती है पूरे में। और I told them that this all happens in this this manner in Linux. So I think they were convince कि हाँ थोड़ा सा टाइम लगेगा, but eventually I will be able to work on Linux as well. फिर उसके बाद उन्होंने मेरे से गिटहब के बारे में पूछा था कि गिटहब में पुश पुल रिक्वेस्ट कैसे होती है और आपके सिस्टम से कैसे कर सकते हैं। तो I have used GitHub during my BTech for projects and all, but वो सिर्फ एक जीयूआई बेस्ड अप्रोच था कि डायरेक्ट कॉपी पेस्ट कर दिया था। तो मैंने उन्हें यही बताया जो मैंने किया था। तो उन्होंने बोला नहीं, आप कमांड लाइन से कैसे कर सकते हैं इसको, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत बड़ा सर्वर है, उसको आपको पुश पुल या सारी चीज़ें अपलोड करनी है तो कैसे कर पाओगे। तो since I had not worked on that, तो आई टोल्ड हिम ऑनेस्टली कि सर मैंने बस इतना ही काम किया इस पे। So he said that don't worry, you will learn when you come here. तो then after in the COPE round, so in first and second round I didn't get any offer. In third round I got an offer for MTech HVA.
Okay, so in third in third round of COP, you got this offer, and uh, did you freeze or did you uh, retain and were you waiting for something else?
Yes sir, so actually IIT Bombay का जो interview हुआ था मेरा काफ़ी अच्छा गया था। उसमें IIT Bombay का भी सिमिलर ही प्रोसेस था, दो टेस्ट हुए थे, उसके बाद दो राउंड ऑफ Interviews हुए थे। तो I went till the last round of interview in IIT Bombay as well. And in IIT Delhi also, again I would like to inform the students कि जैसे HVA एक अननोन कोर्स है, ऐसे ही एक और कोर्स है MSR at Amarnath School of IT. तो वो भी जैसे CSE का स्कूल है, ऐसे ही IT का भी एक और स्कूल है, उसमें most of the faculty CSE के ही है और सिमिलर ही वर्क होता है जैसे CSE में है, बट क्योंकि बच्चों को पता नहीं है इतना, इसलिए very less students apply to that course. तो I had apply to MSR at IT, SIT बोलते हैं उस स्कूल को, तो उसमें भी अप्लाई किया था, तो मेरा उसमें भी interview क्लियर हो गया था। And three faculties actually called me after the interview कि uh, you should work under me, uh, and if you are interested you should work under me on the research work. And one of them gave me a task also कि you should uh, work on this and then report it back to me and I'll see how efficient you work. So uh, I got offer for that also. That offer I got in fifth round, but in third round when I got offer for MTech HVA, I was thinking that uh, IIT Bombay मिल जाए, क्योंकि मैं IIT Bombay offline होके आया था। तो I enjoyed the campus and the vibes there, so I was thinking कि IIT Bombay बहुत मस्त जगह है, तो यहाँ जाना चाहिए। एंड then GO Classes के सीनियर्स भी दो तीन वहाँ पे मिले थे। हिमांशु भैया जिस हॉस्टल में थे, मैं भी उसी हॉस्टल में स्टे कर रहा था, तो I thought कि हाँ यहाँ पे सीनियर्स भी हैं GO Classes के, तो अच्छा रहेगा। Uh, तो I retained the offer in round uh, 3, 4, and in fifth round uh, you don't have option to retain, you can either accept or reject it. तो फिर फिफ्थ राउंड तक मुझे ऑफर नहीं आया था और I was under the impression कि 2023 में ओल्ड IITs fifth round के बाद बैक कर गए थे, वो आगे नहीं गए थे। तो I thought कि इसके बाद तो नहीं मिलेगा, तो I accepted the offer in fifth round.
अगर आप एक्सेप्ट नहीं करते तो ये वैसे भी आपके हाथ से चला जाता और उसके बाद तो एक रिस्क वाली चीज हो जाती कि आप आगे आगे मिलेगा नहीं मिलेगा, हो सकता है कि आईआईटी बॉम्बे का ऑफर आ जाए या क्या पता ना आए।
हाँ। Yes sir.
तो एक बेसिकली थर्ड राउंड में आपको MTech HVA का ऑफर आपको आ गया, अगर उसको आप अगर पांचवें राउंड तक अगर आप उसको सेलेक्ट नहीं करते हैं तो वो वैसे भी चला जाता, तो बहुत बड़ा रिस्क रहता। तो ऑलरेडी मतलब ऑलरेडी आपने जो ये जो डिसीजन लिया ये काफ़ी अच्छा डिसीजन है।
Yes
और मैं तो काफ़ी मतलब जितना मैं आपसे सुन रहा हूँ या वेबसाइट के ऊपर मैंने जितना पढ़ा है एचवीए कोर्स के बारे में, तो मैं तो खुद ऑलरेडी मतलब काफ़ी इम्प्रेस्ड हूँ इस इस नए कोर्स से, IIT Delhi के इस कोर्स से। सो तभी मैं क्या है कि स्टूडेंट्स को ये चीज़ से अवेयर करवाना चाह रहा था कि स्टूडेंट्स अवेयर हों, उनको पता चले कि ये क्या अपॉर्चुनिटी है। ठीक है, वो थोड़ा बहुत अपनी और स्टडी कर सकते हैं, वो इस interview को देखने के बाद कम से कम उनको अवेयरनेस हो जाएगी कि एक ऐसा कोर्स भी है, तो वो अपने अपने लेवल के ऊपर थोड़ी और रिसर्च वगैरह कर सकते हैं, इंटरनेट पे गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं। तो तो काफ़ी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। And Saharsh, you told us all about this this MTech HVA course and your GATE journey. How did you uh, prepare for the GATE exam? How did you attempt the test series? And finally, your interview preparation, your interview experience for this IIT Delhi MTech HVA course.
yes sir.
So uh, thank you for sharing all this information with us. And uh, do you have anything to, uh, you know, uh, tell students, uh, all the future aspirants, they are listening to you? So अगर आपके पास ऐसा कोई टिप्स, सजेशंस या कुछ भी आप स्टूडेंट्स को एकदम एड्रेस करना चाहो फ्यूचर एस्पिरेंट्स को, तो so please do that.
Yes sir. Sir actually मैं दो interview क्वेश्चंस और याद आ रहे हैं जो पूछे थे, काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है इसलिए मैं बताना चाह रहा हूँ। एक क्वेश्चन मुझसे interview ने पूछा था कि अगर आपके पास तीन कॉइन्स हैं, उसमें से एक फेयर कॉइन है, हाफ प्रोबेबिलिटी हेड्स और टेल्स है, एक हेड्स बायस कॉइन है और एक टेल्स बायस कॉइन है। तो फिर बेसियन प्रोबेबिलिटी पूछी थी कि अगर हेड आया है तो क्या प्रोबेबिलिटी होगी कि फेयर कॉइन से आया है। फिर उसके बाद उन्होंने एक टेल बायस कॉइन और ऐड कर दिया, मतलब अब चार कॉइन्स हैं। फिर पूछा था कि अब हेड्स की प्रोबेबिलिटी बताओ फेयर कॉइन में। फिर उसके बाद एक कॉइन और ऐड कर दिया था। तो ऐसे ऐड करते जा रहे थे पर प्रोबेबिलिटी सेम ही आ रही थी हर बार कि अगर हेड्स आया है तो क्या प्रोबेबिलिटी होगी कि फेयर कॉइन से आया है, क्योंकि जैसे तीन कॉइन है तो one by three into half ऊपर रह जाएगा जो फेयर कॉइन की प्रोबेबिलिटी है, और नीचे आएगा one by three into half plus one by three into one जो कि हेड्स बायस से है, और टेल्स बायस में तो जीरो हो जाएगी प्रोबेबिलिटी। तो actually he wanted to help me in proving कि जितने भी टेल्स बायस कॉइन्स ऐड करते जाओ प्रोबेबिलिटी चेंज नहीं होगी। तो uh, ये मुझे काफी इंटरेस्टिंग क्लिक हुआ था उस टाइम पे, तो वो उन्होंने मुझसे ही सुनना चाह रहे थे कि ये कैसे हो रहा है, तो वो मैंने प्रूव करके बताया था। तो इससे यही इस टाइम पे भी मुझे यही लग रहा था कि ये सब GO Classes की वजह से ही हो रहा है, क्योंकि प्रूफ बेस्ड लर्निंग और जो इन डेप्थ नॉलेज है वो कभी आपको लगेगा कि बहुत एक्स्ट्रा हो रहा है, बट, uh, कहाँ पे आपको काम आ जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। तो, uh, I would say कि, uh, this could not have been possible without Go Classes. और जो भी फ्यूचर एस्पिरेंट्स हैं या जो भी लोग इस interview को देख रहे हैं, मैं उन्हें यही बोलूँगा कि रिस्क लेने से कभी भी डरना नहीं चाहिए, क्योंकि मैंने दो बार रिस्क ली थी। मैं जे डबल ई के लिए भी एक साल ड्रॉप लिया था और मैं चाहता तो अभी टीसीएस के पैकेज पे खुश रहता, मेरे घर वाला भी काफी खुश थे कि जॉब लग गई है और मैं अपनी नॉर्मल लाइफ जी सकता था। बट, uh, अगर रिस्क है तो फिर आगे आपको रिवॉर्ड्स मिलेंगे। तो मैंने रिस्क लिया था एक और ड्रॉप का और, uh, आज मुझे IIT Delhi मिल गया है। तो all I would want to say is कि रिस्क ले लो, मेहनत कर लो, अगर फेल भी हो गए तो आपको एक्सपीरियंस ही मिलेगा, कोई वेस्ट नहीं होगा रिस्क लेने से। तो या and, uh, I think, uh, if you want to prepare for GATE CSE, then there is no better platform than Go Classes. I have experienced it firsthand, and, uh, I would like to thank Deepak sir and Sachin sir for their contributions and the entire Go Classes team.
Thank you, Saharsh. Thank you so much. And for this entire interview and your kind words towards Go Classes. So, um, it was really informative interview, and I hope the, uh, future aspirants, they are, uh, they are going to thank you for you know making them aware about these new opportunities and also how you kept track of your application form. आपने जिस तरह से वो जो शीट आपने मेंटेन करी और, uh, जिस तरह से आपने बेसिकली चीजें करी हैं, उससे पता चल रहा है कि कितना डिसिप्लिन डेडिकेशन के साथ आपने ये पूरी जो जर्नी है, gate की जर्नी, फिर उसके बाद में IIT Delhi तक की जो जर्नी है, वो आपकी कितनी डि-, कितना मतलब डेडिकेशन, कितना, अ, कितना डिसिप्लिन आपके अंदर रहा होगा, वो सारी चीजें इस interview के अंदर मतलब मैं बस ये देख रहा था, मैं सोच रहा था और मेरे दिमाग में भी ये चल रहा था कि, कि, अ, जो आपने डिसिप्लिन डेडिकेशन दिखाया ना, तो मतलब कैसे नहीं होगा, बंदे को सक्सेस मिलनी है, ठीक है, पक्का मिलनी है। तो so, uh, congratulations from my side again, uh, many congratulations Saharsh, and thank you for joining us in this session.
Thank you sir.
Thank you.
Thank you sir. Thank you sir. Sir बस एक चीज बोलना चाहूंगा कि जैसे आप जब आगे मोटिवेशन सेशन ले या कभी भी किसी स्टूडेंट को बोले तो, अ, जैसे मुझे ये बहुत जल्दी ये रियलाइज हो गया था कि GATE CSE में टॉप करना इम्पोर्टेंट नहीं है। आपको 50 से 60 नंबर भी अगर आ जाते हैं तो ओल्ड आईआईटी के पूरे पूरे चांसेस रहते हैं। तो जैसे आपके पास कोई आता है कि सर कम मार्क्स आ रहे हैं या इतने ही नंबर आए हैं, तो I think you should tell him कि इतने में भी अगर आप रिसर्च ओरिएंटेड हो या आपको रिसर्च में मजा आता है या इस फील्ड में आपको इंटरेस्ट आता है तो आप ओल्ड आईआईटी जा सकते हो। बस आपके अंदर, अ, जैसा आपने बताया लगन होनी चाहिए और मेहनत करने के कैपेबिलिटी होनी चाहिए।
तो जो कम स्कोर वाले बच्चे हैं वो बहुत सी बार मैंने देखा है कि ये निराश हो जाते हैं कि यार इतना ही स्कोर आया है तो अब अगली बार जाएं, या छोड़ देते हैं gate की जर्नी, ट्राई भी नहीं करते हैं बहुत सारे बच्चे एमएसआर या दूसरे ओल्ड आईआईटीज में जाने के लिए। तो अगर वो बच्चे ये ट्राई करेंगे तो अभी जैसे मेरे बैच में पांच या तीन ही बच्चे हैं, हो सकता है IIT Delhi सीट्स बढ़ाए या दूसरे कोर्सेज भी और लॉन्च करेंगे। तो I think that you have a lot of power sir, you can motivate many students. आपने भी जैसे जब मैंने आपसे पूछा था कि सर कॉन्वोकेशन में आ सकता हूँ कि नहीं आ सकता हूँ, तो you said कि you are also a topper and you will surely get into old IIT in just a few months. तो तब मुझे काफी कॉन्फिडेंस मिला था और मुझे लगा था कि नहीं यार सर ने बोला है तो अब मेहनत करके निकालना ही पड़ेगा। And I did it eventually. Thank you sir.
Felicitation की बात हुई थी, राइट?
हाँ हाँ हाँ, मैंने आपसे पूछा था, आपने बोला था कि टॉप 500 के लिए है, तो मैंने पूछा था कि सर मेरी तो 820 है, I am not a topper.
हाँ, फेलिसिटेशन।
तो आपने मैसेज किया था वहाँ बाद में कि you are also a topper and you will get into an old IIT in just few months. तो तब मुझे लगा था कि नहीं यार, there is someone who believes in me.
मैंने शायद आपको इनवाइट किया था फेलिसिटेशन के लिए, लेकिन आपने फिर उसकी कुछ कुछ टाइम बाद में आपने बोला था कि आपके interview की वजह से आप नहीं आ पाएंगे।
तो हाँ हाँ, मैंने ट्रेन बुक कर ली थी। हाँ, मैंने ट्रेन बुक भी कर ली थी और मैंने वो गूगल फॉर्म में फिर आईआईटी बॉम्बे ही जाना था एक्चुअली में, तो मैंने फिर ट्रेन बुक करके फिर कैंसिल भी करी थी। और आए जब मैं कैंसिल कर रहा था तब मैं यही सोच रहा था कि इस बार तो नहीं जा पाया, अगले साल एलुमनाई बन के जाऊंगा, आईआईटीएन बन के जाऊंगा।
बिल्कुल बिल्कुल, हम हर साल हम फेलिसिटेशन के अंदर हर आईआईटी से हमारे कुछ स्टूडेंट्स को बुलाते हैं एज ए मेंटर, ताकि वो गाइड कर सकें स्टूडेंट्स को।
और फिर वो हो गया।
तो नेक्स्ट ईयर तो गारंटी है कि IIT Delhi से आप तो पक्का आ रहे हो, ताकि स्टूडेंट्स को, जिन स्टूडेंट्स की रैंक एक तरीके से मैं मैं बोलूंगा कि जिन स्टूडेंट्स की रैंक टॉप 200 में नहीं है तो वो डीमोटिवेट हो जाते हैं, या मैं Basically वो फिर क्या है कि gate exam जैसे खत्म होता है उसके बाद में तीन चार महीने वो वेस्ट कर देते हैं, वो interview की preparation भी नहीं करते, interview के लिए अप्लाई भी नहीं करते।
Yes sir.
तो ये जो चीज आपने, एक जो चीज आपने बहुत इंपॉर्टेंट बोली, अगर किसी स्टूडेंट की रैंक हजार के अंदर है, टॉप थाउजेंड में है या टॉप फिफ्टीन हंड्रेड में है, तो और अगर आपको एक साल और अगर नहीं देना, आपने डिसाइड कर रखा कि यार मैं एक साल और gate को नहीं दे सकता, मुझे इसी साल एडमिशन चाहिए, तो मेरा सजेशन है कि अगर आपकी टॉप थाउजेंड या टॉप फिफ्टीन हंड्रेड के अंदर अगर रैंक है तो सहर्ष की तरह आप भी interview के लिए प्रिपेयर करो, टाइम वेस्ट नहीं करना है। Gate exam जिस दिन खत्म होए रिजल्ट का इंतजार नहीं करना है। Gate overflow का रैंक प्रेडिक्टर है, वो आपको बता देगा कि आपकी कितनी रैंक आने वाली है, तो तुरंत उसी मोमेंट से लग जाना है interview की preparation करने के लिए। ठीक है, interview की preparation करो। ये जो जितने भी Interviews हैं, एम रिसर्च के Interviews हैं या फिर MTech आर ए के Interviews हैं, एमएस के Interviews हैं या MTech HVA के Interviews हैं, इन सब के Interviews दो सब आईआईटीज के अंदर, और डेफिनेटली आप आ, मतलब आपको एक टॉप कॉलेज, आपको एक टॉप ऑफर आपको मिलेगा ओल्ड आईआईटी या फिर किसी टॉप कॉलेज से आप इजीली आपको उसके अंदर एडमिशन मिल जाएगा। तो टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है। और नेक्स्ट ईयर अगर आप नेक्स्ट ईयर GO Classes के फेलिसिटेशन के अंदर आ रहे हो तो as a mentor we will invite Saharsh, so Saharsh will be there to guide you about MTech HVA।
Thank you sir.
तब तक, तब तक सहर्ष आपको भी एक, एक, एक शायद एक या दो सेमेस्टर का एक्सपीरियंस तब तक आपको भी हो जाएगा।
हाँ, दो।
So you will be a better, uh, in a very better position to guide the students about this course.
Yes sir, yes sir. Sir और अ, इसमें ये भी है कि ए, मतलब you said thousand to fifteen hundred, एक मेरे साथ का ये MTech यार्डी में उसकी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रैंक थी पिछले साल।
तो, uh, यस,
तो जो मैंने interview दिया था वो उसने भी दिया था and he got selected into IIT Delhi. तो अगर if you have your concepts right, specially machine learning domain में, तो अगर आपके पास इन डेप्थ नॉलेज है तो I think Yardi school of AI का five fifty to five hundred rank में कट ऑफ जाता है।
अच्छा,
और then it is totally dependent on test and interview. तो पच्चीस सौ रैंक के बाद भी वो अभी IIT Delhi में, he will be my senior. So I think कि पच्चीस सौ रैंक वाला अगर आईआईटी ओल्ड आईआईटी पहुँच रहा है तो थाउजेंड अंडर थाउजेंड वाला तो श्योरली पहुँच ही सकता है।
तो बेसिकली मेन पॉइंट है कि जून या जुलाई के महीने तक तो बिल्कुल आपको टाइम वेस्ट करना ही नहीं है। आपका अगर रिजल्ट उतना नहीं रहा जितनी कि आप उम्मीद कर रहे हो, आप उम्मीद कर रहे हो कि टॉप हंड्रेड में रैंक आएगी या जो भी, और आपकी अगर उस उम्मीद के अकॉर्डिंग अगर आपका रिजल्ट नहीं आता है तो दो दिन से ज्यादा, एक या दो दिन ले लो, एक या दो दिन थोड़ा सा दुखी होके बिता लो, लेकिन उससे ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है। एकदम दिमाग में रखना है कि यार मेरे को मतलब कम से कम भी मई जून जुलाई, ठीक है, इतने तक कम से कम जून तक आपको एफर्ट डालते रहना है, डालते रहना है। कोई भी interview का ऑफर आपको कहीं से भी आ जाए कि आपने आपकी रैंक जितनी भी है, और अगर आपको कहीं से भी IIT Delhi का, आईआईटी बॉम्बे का या फिर आईआईटी खड़गपुर कहीं से आपको ऑफर आ गया कि, अ, interview के लिए आपको बुलाया है, तो तुरंत आपको रेडी रहना चाहिए उस, उस मोमेंट के ऊपर, अ, उस मोमेंट तक आपकी interview की जो preparation है वो आपको करते रहना है और आपको रेडी रहना है उस ऑफर को एकदम ग्रैब करने के लिए। So, so Saharsh, this really, this interview is really informative. This is different interview from, we have taken many interviews, but this is really a different interview. So I hope this interview will re-, will reach a lot of students. So, uh, and I request, uh, to all the students who are watching this video, please share this interview with the students, with the future aspirants, क्योंकि हो सकता है कि कल को कोई student, uh, जिसकी रैंक, uh, उतनी नहीं है जितने की वो उम्मीद कर रहा था, या मान लो उसकी रैंक टॉप थाउजेंड या टॉप फिफ्टीन हंड्रेड, टॉप टू थाउजेंड कहीं पे उसकी रैंक है, तो हो सकता है कि इस interview के बाद वो हो सकता है कि उसी रैंक के ऊपर ओल्ड आईआईटी के अंदर एडमिशन ले ले, ठीक है। तो पॉसिबिलिटी बहुत है। So please share, this is my request, this is my humble request to all the students who are who are watching this video, please share this video with all the GATE future aspirants. So thank you sir, thank you for joining us in this session.
Thank thank you so much sir.
Okay, thank you.